और अब आपको सीधे लिए चलते करनाटक जोहां पर प्रधान मंति नरेंद्र मोदी क्या कुछ कह रहें सुनिए। तब से कैसी कैसी घटना है हो रही है यह आप चिंता का विशह है उसको एक साथ चोड़कर देखिए उसको पुक्रा में मत देखना आप सोचिए भाजबन होगने में है क्या हुआ है हमारी एक बेटी के साथ क्या हुआ जहां शिच्छा का दाव है हुबली में एक बेटी को एक के बाद एक के बाद एक चाको के खाव मान दिये जाए वो द्रश्य देखिए कर हर किसी का दिल पहल गया है लेकिन यहां की पूरी सरकार वोट बैंक को बचाने के लिए बेटी के सम्मान पर ही हमला करने में जुड़ गई तुस्ती करण के लिए कॉंग्रे किसी भी हद को पार कर सकती है साथियों करना टका में कट्टर पंथी ताकते देल लगाम हुई है कोई दुकांदार अपनी दुकांद के भीतर हनमान चालिशा सुनता है तो उसकर हमला हो जाता है राजदानी बैंगलूरू तक में दिन दहरे आतंग की हमला होता है बम फुड़ता है और सरकार पहले क्या बोलती है कि ये गैस का सिलेंडर फटा है ये गैस का सिलेंडर फटा है कि तुम्हारा दिमाग फटा है बाद में कहते हैं कि बिजनेस नाइबल रही थी भाईयों बहनों ये नॉर्मल क्राइम की घटाएं नहीं है ये आतंक बात की कट्टरता बात की मानसित्ता है और कॉंग्रेस रफ बोट पाने के लिए इस मेंटालिटी को प्रोटेक्ट कर रही है प्रमोट कर रही है साथियों कॉंग्रेस की वोट में की राजलिटी के चलते अब देश में एस्टी एस्टी के अभिकार भी सुरक्षित नहीं है एक और बीजेपी सरकार ने करणा तका में तलवारा समुदाय को एस्टी का दर्जा दिया था करणा तका में तील लाग से जादा परिवारों को हक्कू पत्र दिये गए लेकिन करणा तका में कॉंग्रेस ने सम्विधान बदलने एस्टी एस्टी उबिसी का हक चेदने का अभियान शुरू किया है हमारा सम्विधान धर्म के आधार पर रिजरुशन की बात नकारता है नहीं स्विकारता है लेकिन करणा तका के सरकार ने ओबिसी रिजरुशन का हिस्सा मुस्लिमों को दे दिया है ये इतने से भी नहीं मानेंगे इन्होंने पहले भी अपने मैनिफेस्टों में धर्म के आधार पर रिजरुशन देने के लिए कामों बनाने की बात नहीं इस बार भी इनके मैनिफेस्टों में ऐसे ही सिगल है और मैं देखके मेरे दली भाई बहनों को मेरे एस्टी भाई बहनों को मेरे ओविसी भाई बहनों को मैं आपको कांग्रेस के मनशुवों से चेतने की जरूत समझेए ये लोग धर्म के नाधार पर अपने वोट मेंक को सुरक्षिद रखने के लिए वो आपके अधिकार जो बाबा साब अंबेर करने दिये हैं जो भारत के संविधान ने दिये हैं उस पर लूट चलाने की तांक में बैठे हैं उनको लगता है कि आज पार्लामेक में सबसे ज़्यादा S.C.M.P. B.J.P. के हैं सबसे ज़्यादा S.C.M.P. B.J.P. के हैं सबसे ज़्यादा O.C.M.P. B.J.P. के हैं और इसलिए उनको लगता है अब SC, ST, OBC तो BGP का हो गया और अब माइनोरिटी के उपर भरोसा करने के लिए SC, ST, OBC का लुटो माइनोरिटी को देखें